DELED के सिलेबस के अनुसार आपका होगा चैप्टर जिसका नाम है आपका क्या, अध्याय आठ। क्या होगा? अध्याय आठ। ये लक्ष्य बैच चल रही है जिसमें आज का एक नया चैप्टर होगा, जैसा कि मैंने अभी बताया। इसका नाम है व्यंजकों का गुणनफल एवं सर्वसमिकाएं। व्यंजक मीन्स क्या? एक्सप्रेशन, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन पढ़ेंगे, बीजगणितीय व्यंजक। ठीक है, आगे सभी। देखिए कुछ चीजें मैंने लिखा है जिससे आपको जल्दी से समझ में आ जाए बातें, बाकी मोटी मोटी बातें हम आपको समझाएंगे। ये तो आपको आना चाहिए, लेकिन इसके थोड़ा और पीछे हम ले चलते हैं। इसमें से कितने ऐसे साथी हैं जो चर व अचर पद जानते हैं? ईमानदारी से हाँ बता दो। जानते हो? रागिनी प्रजापति, सुधांशु सिंह, मोहम्मद हसन, अनिल नीरज, डिम्पल, रेणु गुप्ता, सचिन, कौन कौन जानते हैं बताओ? कमेंट देखता हूं, थोड़ा तसल्ली रखो। तो सबसे पहले भैया बाबू हम आपको चर अचर के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं और फिर उसके बाद इस पे आ जाएंगे। हाँ ठीक है, चलो। हाँ कमेंट सबका आ रहा है। राधापाल, प्रदीप चौहान, आ, और एक इनका नाम है स्वप्निल गौतम। आओ, जानते हो नहीं जानते हो थोड़ा सा देख लीजिए, जानते हो तो थोड़ा तसल्ली रखिए। चर पद जिन्हें इंग्लिश में वेरिएबल बोलते हैं, वेरिएबल यानी ये चेंज होते रहते हैं, वेरी मतलब अलग अलग बदलना, ठीक है। ये कांस्टेंट होते हैं, इन्हें एक दूसरी भाषा में समझ लो ये निहायत वफादार होते हैं, कुत्ते से भी ज्यादा वफादार होते हैं। और ये कौन होते हैं? ये वाले, ये कुत्ते से भी ज्यादा वफादार होते हैं और ये इंसानों से ज्यादा बेईमान होते हैं। मतलब समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूं? इनके मान सिचुएशन के अकॉर्डिंग बदल सकते हैं, अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन जो कांस्टेंट में होते हैं वो वो कभी नहीं बदलते हैं। जैसे देखिए वेरिएबल्स होते हैं जो A B C D dot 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 Z तक, इनकी संख्या सीमित होती है, लिमिटेड होती है, जो कि सिर्फ 26 होती है, इससे ज्यादा कुछ नहीं होती है।
ठीक, जो अचर, सही जा रहा हूं ना मैं? हाँ, जो अचर पद होते हैं इनकी संख्या अनलिमिटेड होती है, इनकी कोई लिमिट नहीं होती है, ये लाख करोड़ दस करोड़ कहीं भी जा सकते हैं, बहुत बड़ा होते हैं, ठीक है, ओके। ये वही के वही रहते हैं, कहीं बदलते नहीं है। जैसे देखिए अगर यहां पर हम एक इक्वेशन दिखाऊं आपको three x plus five equal nine, तो यहां पर जो यक्स का मान है ये सिचुएशन के अकॉर्डिंग चेंज हो जाएगा, क्योंकि ये डिपेंड करता है यक्स का मान क्या आएगा, पता है ये यक्स का मान इस पे डिपेंड करता है, इस पे डिपेंड करता है, इसके साथ में जो आगे पीछे लोग लगे हैं ना उनके ऊपर डिपेंड करता है कि उसका मान क्या आएगा। समझ रहे हो? जैसे आपकी लाइफ में अगर कोई टारगेट नहीं है, कोई उद्देश्य नहीं है, कोई मतलब मोस्ट कहते हैं ना लाइफ का गोल डिसाइड नहीं है, तो आपका साथी, आपका दोस्त, आपके घर वाले, आपकी वो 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 सब आपको अपने अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं। कोई भेज दिया जब बबुआ हमारी दुकानी से सामान ले आओ, जब मैगी ले आओ, है ना, कुछ नहीं, बगल वाली भाभी बोली भैया मैं गेहूँ पिसा लूता, होता ना ऐसा, सुने हो कि नहीं? मेरा एक दोस्त था पहले ही से, वो कक्षा ग्यारह की बात बता रहा हूँ, पढ़ता था तो वो जितनी भी भाभी और आंटी थी उससे सब खुश रहती थी। सब्जी लाना हुआ, बच्चे को स्कूल से लाना हुआ, गेहूं पिसवा के लाना हुआ, मतलब कुछ भी दुकान से सामान लाना हुआ, नाम नहीं बोलूंगा यहाँ पे, बस मैं परेशान हो गया उन लोग को देख देख के। और ऐसे स्टाइल में बोलती थी कि मतलब सुनो तो सुनते ही रहो तुम सब छोड़ के। तो इसलिए कुछ डिसाइड होना चाहिए, कोई गोल होना चाहिए। आइए आगे देखते हैं। फिलहाल ये काम की बात थी, जो लोग समझदार थे वो समझ गए। तो ये चीज समझ गए, चर अचर, चर अचर पद समझ गए। आगे बढ़े, ठीक है। आप देखिए, अगर आप चर अचर समझ गए तो इसमें दो चीज और समझना है, जिसको मैं यहां दिखाऊंगा नहीं, हटा दे रहा हूं समझा के, मैं दिखाऊंगा जो लिखा हूं वही सब। सजातीय पद, सजातीय, सही लिख रहा हूं, पद, हिंदी देखो सही है, विजातीय पद, इनको जानते हो क्या होते हैं? लाइक टर्म्स, अनलाइक टर्म्स। देखो भैया, ये सजातीय का मतलब समजातीय, एक ही जाति बिरादरी के। आजकल देखो बिरादरी वाली चर्चा बहुत ज्यादा होती है, स्पेशली यूपी और बिहार में, है ना, राजनीति में। क्यों? क्योंकि जात बिरादरी, धर्म, मजहब, यही सब तो राजनीति का मेन मुद्दा होता है। बाकी एजुकेशन से, हेल्थ से, महंगाई, बेरोजगारी से सबसे किसको मतलब है? ना तुम सुनना चाहो ना न्यूज वाले दिखाना चाहें। हाँ?
तो इन पे चर्चा भी नहीं करेंगे हम। सजातीय मतलब समजातीय, ऐसे अलजेब्रिक एक्सप्रेशन, ऐसे टर्म्स जो सेम कैटेगरी के होते हैं, उनके लिए दो कंडीशन होती है कैटेगरी डिसाइड करने की। देखिए कैसे, पहला नंबर एक, चर समान होना चाहिए। जैसे देखिए एक सजातीय पद मैं दिखाता हूं तुम्हें, देखो जैसे नाइन यक्स स्क्वायर और ये हो गया आपका तीन यक्स स्क्वायर, ये दोनों सजातीय हैं। क्यों? देखो इनके गुणांक से कोई मतलब नहीं, यहाँ तीन है, यहाँ नौ है, यहाँ बारह हो, इनसे कोई मतलब नहीं है। मतलब ये होता बबुआ भैया कि ये जो ये वाला है, ये यक्स, ये भी यक्स है, ये भी यक्स है, ये सेम है बस। दूसरी शर्त क्या होती है भैया? दूसरी ये घात बराबर होनी चाहिए बस, ठीक है। फिर क्या होगा, वो सजातीय पद होगा। आ, देखो यहां पर जरा देखना, संभल के देखना जरा, अगला देखो संभल के देखना, ये सजातीय पद नहीं होगा। देखो कैसे, जैसे मान लो ये भी मैंने लिखा नौ यक्स, यहां पर मैंने लिख दिया तीन यक्स का तीन, यहां पर मैंने लिख दिया बारह यक्स का पांच, या फिर एक काम ना करा तू रुका रहा, वाई घात दो। अब इधर वाला विजातीय पद है, कोई बताएगा क्यों? क्यों बताओ? तुम कहोगे है इधर है तो नौ था, हिया भी नौ था, हिया तीन था, हिया भी तीन है, हिया बारह था, हिया बारह है, फिर वो जाती है उस जाती है, ऐसा कैसे? क्योंकि उसका कोई यूज नहीं था उसमें, उसका कोई मतलब ही नहीं था उसमें। दिख रहा है ना? हम्म, क्लियरिटी तो है कि नहीं? कमेंट सबके आ रहे हैं, तसल्ली रखें, लास्ट में बातचीत करेंगे। चलो हाँ, ये DELED वालों की क्लास है वर्मा जी है। चलो देखो आ भाई, देखिए ये सजातीय पद है क्योंकि इसमें चर समान था, घातें भी समान थी। इसमें चर देखो समान है, बट इसमें तो नहीं समान है, अलग है, वाई है। इसमें घात एक है, इसमें तीन है, इसमें दो है, घात बराबर है ही नहीं, तो ये क्या है, विजातीय पद है। ठीक है, अगला देख लो एक और।
देखो ये भी सजातीय पद है, क्यों? देखो ध्यान दो, पहले बताओ कितने लोग कह रहे हो कि ये सजातीय पद है? अगर है तो आप लिखोगे यल, यल मतलब लाइक टर्म्स। अगर ये विजातीय पद है तो यू लिखोगे, यू मतलब अनलाइक टर्म्स। अब यल यू ये सब देख करके कुछ और मत सोचना, वैसे भी रेड कलर में। सजातीय पद है कि विजातीय पद? देखिए इसकी दो कंडीशन है सिंपल में। देखो भैया यहाँ पे देखो, समझो थोड़ा सा समझो। पहले तो चर बराबर होना चाहिए। इसमें देखो यक्स है बबुआ, इसमें भी यक्स है, रुक जा बाबा रुक जा, इसमें यक्स है, इसमें भी यक्स है, इसमें वाई है, इसमें भी वाई है, इसमें जेड है, इसमें भी जेड है, तो चर तो समान है तीनों में। अब देखो घातों की क्या हालचाल है। इसमें देखो यक्स की एक घात है, इसमें भी यक्स की एक है, इसमें भी यक्स की एक है, यानी यक्स की घात तो बराबर है। इसमें वाई की दो है, इसमें भी दो है, इसमें भी दो है, जेड की एक है, एक है, एक है। देखो वो आगे पीछे हो सकता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। देखो ये तीनों एक है, ठीक है, दिख रहा है, ये तीनों एक ही हैं, इनको इधर उधर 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 इधर उधर कर सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। सभी समझ गए तो एक बार हाँ बोल दें और सेशन को लाइक कर दें, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे अभी तक लाइक नहीं किए बाबू, ठीक है, आपकी भी जिम्मेदारी है, फटाफट करें, मैं हटता हूं सामने से। चलो, मोहम्मद हसन, करण माझी, कुमार शक्ति, ज्योति सिंह, रितिका पाल, सुधांशु, सोनम, शिवानी वर्मा, नर्सिंग स्टूडेंट। भाई डॉक्टर लोग यहाँ काहे को आए हैं? किसी को कोई तकलीफ, किसी को दिल का दर्द हो रहा है तो बताओ। नहीं हो रहा है? चलो अभी होगा लास्ट में, पढ़ते रहो। तो, तो ये समझ गए, तो ये समझ गए, यानी ये क्या था, सजातीय पद था। अब आ जाओ इसमें, ये विजातीय पद है या सजातीय पद है, समझो यहाँ पे भाई। स्वप्निल गेदम भाई कहाँ से हो आप, जिला बताओ अपना, डिस्ट्रिक्ट।
इक्कीस यक्स वाई स्क्वायर जेड, और ये है अठारह जेड वाई स्क्वायर, और ये है सिर्फ यक्स वाई स्क्वायर। तो क्या बी वाले ये सभी सजातीय पद हैं? और नहीं है तो क्यों, बताओ एनीवन, बोलो, देख लो, मैं हट गया, लो सामने से मैं हटता हूं कि पूरा स्क्रीन आपको दिखे, मेरा थोबड़ा ना दिखता रहे। आइए मैं बता देता हूं पहले, हरदम थोड़े बताऊंगा, अभी बता रहा हूं। इसमें यक्स वाई जेड तीन चर हैं, इसमें तीनों है ये नहीं है, केवल वाई जेड है, इसमें केवल एक्स वाई है। तो सबसे बड़ा लोचा है इसमें चर तो बराबर है ये नहीं है, पहली कंडीशन पे फेल, तो घात का कोई मतलब नहीं है। जब चर ही बराबर नहीं है तो घात क्या देखोगे, ठीक है। रागिनी ने सबसे पहला जवाब दिया है। चलो सभी समझ गए, तो सजातीय भी जातीय सीख गए, इसको मिटाऊंगा नहीं। आगे देखो, ये बहुत बड़ा टॉपिक है, अगर सीख गए ना तो सब कुछ सीख गए। एक बात याद रखना, और इस क्लास में हर कोई नहीं टिकने वाला है। जो रियल में पढ़ना चाहता है, लाइफ में कुछ करना चाहता है, वही रुकेगा। जो सिर्फ ब्याहे के लिए पढ़ रहे हैं वो नहीं रुकेंगे, इसमें मजा नहीं आएगी। ये थोड़ा दिमाग लगाने वाला है। अच्छा इधर देखो सभी ध्यान से, अगर इनको हम ए बोलें, इनको बी बोलें, इनको डी बोलें, इनको सी बोलें, तो इनमें कौन कौन सजातीय पद हैं मुझे बताओ ईमानदारी के साथ। अगर आपको लगता है कि मेरे यार मेरे भैया इनमें सजातीय पद ए और बी है, तो इसका मतलब ये सजातीय है, ये है। कौन कौन सजातीय पद हैं, जोड़ी बताओ। किसी को दिख रहा है? चार पद है ना। लाइक टर्म्स बताओ, सिर्फ पढ़ने वाले बताएंगे, बाकी लोग तो भाग जाएंगे वैसे भी मुझे पता है। अगर आप दो लोग भी पढ़ेंगे ना तो हमारा पढ़ाना सफल हुआ, क्योंकि इसमें दो लोग से ज्यादा टिकना बहुत बड़ी बात है।
रागिनी प्रजापति सही नहीं है आपका, आपने तरीका नहीं बताया सही तरीके से। आ, सुधांशु जी ने ए और बी बता रखा है, सुधांशु गलत है आपका, कोई बात नहीं, कोई शर्म की बात नहीं है, गलती होनी चाहिए। जिसने जिंदगी में कोई गलती नहीं किया जान लो कि वो महानालायक मूर्ख है। क्यों? क्योंकि उसने कुछ सीखने की कोशिश नहीं किया। आरती गलत है। सोनम दुबे ए सी और बी डी बोल रही। आ, तो भैया सोनम जी ने कहा है ए सी और बी डी, तो इन्होंने कहा है तो जाहिर सी बात है सही कहा होगा। भैया देखो इनकी जोड़ी बनी है, ये सब एक दूसरे के कपल हैं, लेकिन ये इनकी जो दूसरी वाली है ना इनसे दूर है, उनको मिलाना है। ये दोनों सेम है, सजातीय हैं, और ये दोनों सेम है, दोनों हैं बगल है बगल, लेकिन तुम पहचान नहीं पा रहे हो। अब देखो कैसे दिखाता हूं, इनको लिख दिया, इनको इधर ले आओ, यक्स को पहले कर लो, वाई को बाद में कर लो और जेड को बाद में। अगर ध्यान से देखो एक नजर दौड़ा के तो ये एकदम सेम है, है ना। मैंने पहले बता दिया इसके गुणांक से कोई मतलब नहीं है, इसके पहले जो गिनती यहाँ तीन है यहाँ नौ है या कुछ नहीं है, उससे कोई मतलब नहीं है। इनको देखो, इसमें इसका गुणा है सोलह का, तो ये हो जाएगा सिक्सटीन यक्स स्क्वायर जेड। देखो सेम है ना, इसका मतलब ए सी और बी डी आपस में सजातीय हैं। जैसा कि मैंने पहले भी कहा, अगर इस क्लास में पाँच दस लोग भी रुके हैं तो ये क्लास सफल हुई, क्योंकि ये जो टॉपिक है ये जीरो लेवल नहीं है। ये DELED में जो पच्चीस में पच्चीस नंबर पाना चाहता है वही छात्र इसको पढ़ पाएगा। जो भाग के जाएगा उसका कुछ होने वाला नहीं है, उसका बस नाम ही रहेगा कि हाँ बिटिया बेटुआ पढ़ाता है, बस क्या करता है DELED करता है। अच्छा अब की बता लेना तब जानेंगे कि हाँ तुम बता ही ले रहे हो। ओ और लिखेंगे, अभी रुके रहो, सब्र करो।
अब इसमें बताओ, चलो ये ए है, दिख रहा लाल वाला ना, B C D F E G. अब बताओ इसमें कौन कौन सजातीय पद हैं, ईमानदारी के साथ बताओ। ए बी सी डी सजातीय है, ए एफ सजातीय है, या ई एफ सजातीय है, या सी डी सजातीय है, बताओ। द रूलर आ रहा समझ में? ऋषभ ब्लॉक, मीना हिरवार जी बहुत बहुत थैंक यू। कुकामना शुक्ला, सभी को समझ में आ रहा है? फटाफट लिख ला भैया, जल्दी जल्दी लिख ला, लिख ला, लिख ला। और हाँ एक चीज और, जिनको कम समय में पूरा सीखना है, डेली रेगुलर क्लास पढ़ना है, वो ध्यान रखें, अगर उन्हें 25 में 25 लाना है DELED मैथ में, तो PVRstudy ऐप में जा करके पूरा कोर्स इनरोल कर लें, मैथ का ढंग से पढ़ें, ईमानदारी से हमारे साथ व्हाट्सएप पे जुड़े रहें, डाउट वगैरह क्लियर कर पाएँ, ठीक है। बाकी व्हाट्सएप पे थोड़ा लंबा टाइम लग सकता है, सॉरी मतलब यूट्यूब पे, यूट्यूब पे टाइम लंबा लग सकता है क्योंकि यूट्यूब पे पढ़ाने का ज़्यादा समय नहीं बचता है। कौन सा पेज था यार, कहाँ पढ़ा रहे थे? चलिए अब मैं बताऊं क्या, बता लिया आप लोग? ए सी ई एफ कोई बताया है भाई। देखो ज्यादा दिमाग लगाओगे ना तो मेरे फनक जाती, पता नहीं काहे को, पता नहीं कहाँ से पैदा हो जाते हैं ये। जब मैं ऑप्शन दिया हूं कि तुम्हें ए बी सी डी में लिखना है तो ये पूरा उतार रहा कौन हो, पूरा घुस जाओ उसी में, मैं बोलूंगा नहीं, तुम्हारा कमेंट नहीं बोलूंगा। प्रीति कुशवाहा, इन्होंने सेकंड नंबर पे बताया, सुधांशु ने बताया बी सी ए एफ और ई एफ। बी सी बिल्कुल भी नहीं है सुधांशु, गलत है तुम्हारा फिर, ठीक है कोई बात नहीं। ए एफ, ए एफ सही है सुधांशु, आपका सेकंड वाला सही है।
इसमें कौन कौन सजातीय पद है, एक बार तो ट्राई कर लो भैया, कर लो ना, काहे को परेशानी में जा रहे हो। आओ चलो देखो, पहले इनकी जोड़ी खोजो, देखो इनके कितने गुण मिल रहे हैं, 36 में 36 मिल रहे हैं कि नहीं, देखो आओ चलो इनको पहले सफेद कर लो। एक्स वाई जेड, यक्स की घात 2 होनी चाहिए, वाई की 1 और जेड की 1। इसमें एक्स वाई जेड नहीं है क्योंकि इसमें जेड की घात 2 है। एक तरफ से सब में खोजो, इसमें यक्स की 2 है, वाई जेड की 1 1 है, सही है भैया, सही है, मिल गया हो, एफ ही होएगा क्या मतलब। इसमें जेड की 2 है, होगा नहीं। इसमें यक्स की 2 है, वाई जेड, ये भी सही है। तो यानी ए सी ई कामा वामा लगा, और कौन है? या एफ वाला भी तो ऐसे है, एफ ए सी ई एफ, तो इनको घेर दो फटाफट, ये हो चुके हैं। पी जितना पे क्रॉस कर दिया वो निपट गए, उनसे कोई मतलब नहीं है। अब आ जाओ अगले कलर का लगाएंगे, इन पे लगाओ। जेड की घात 2 होनी चाहिए और यक्स वाई की 1 1 होनी चाहिए। जेड की घात 2, यक्स वाई 1 1, सही है ये, यानी बी जी, ये नीचे लिख लो बी जी। भैया तीन ही बचा था, ये किसी का नहीं है, ये किसी का नहीं है, वो किसी का नहीं है। उनमें यक्स की भी 1 है, वाई जेड की 2 2 है, तो बस इतना सजातीय है ए सी ई एफ और बी जी। और ये डी को अलग मत रखो, ये किसी का सजातीय नहीं है, ये बिरादरी के बाहर है, ये निहत कुंवारा है, इसका कोई जोड़ी वोड़ी नहीं है। क्या बोलते हैं उसे, ओरिजिनल पेवर, पता नहीं का का बोलते हैं। इसका कोई पेयर नहीं है, इसका कोई जोड़ी नहीं है, इसका कोई साथी संगति नहीं है। चलो हटाओ इनको, जाने दो। तो सभी समझ गए? देखो ये बहुत ही आसान नहीं है, अगर आपने ईमानदारी से देखा और समझा या पहले से आपको पता है तभी आप बता पाओगे, वरना ये बता बता नहीं पाओगे। एक्स वाई में तो 2 घात है।
तो भैया इसको तो मैं कह रहा हूँ ना, वो किसी के साथ नहीं है। अब वहीं तक तो हम टपिकवे नहीं शुरू करें जो करना था, अभी तक तो हम फालतू में ढकेल रहे थे। चलो छोड़ो, हटाओ ये सब, हो गया बहुत। आइए, आज का टॉपिक है बीजीय व्यंजक। और बीजीय व्यंजक के पहले ये पढ़ना जो मैंने अभी पढ़ाया, इतनी ओझाई करना जरूरी था। मेरी आवाज़ सही आ रही है? गर्मी लग रही है ना लंबी। यार मैंने देखा था एक मैम का स्टूडियो, उन्होंने सामने से एक बड़ी सी लाइट लगा रखा था चेहरे पे, काफ़ी सुंदर मुंदर लग रही थी। तो मैं सोच रहा था कि मैं भी एक लाइट ले आऊँ ऐसा, सही है कि नहीं? और मैं ले भी आया, ऐसी बात नहीं है। आ, उसको ला के रखा हूँ, पाँच वाँच महीना हो गया। साढ़े सत्रह सौ की समथिंग था, ऐसे फ्लॉट लाइट बोलते हैं। लेकिन मैं उसको एक दिन टेबल पे जला के देखा, मेरी आंख ने जवाब दे दिया कि कल के बाद मैं नहीं देखूंगी अगर इसको जलाओगे। तब से मैंने नहीं जलाया, समझ रहे हो कि नहीं? तब से मैंने उसको नहीं जलाया। लेकिन आज मैं सोच रहा हूं जलाने को फिर से। आगे चलें। आजकल का एक टाइम ये है, पता है कि अगर कूलर एसी चलाओ तो ठंडी लगती है, ना चलाओ तो गर्मी लगती है। तो क्या करो, चलाओ कि ना चलाओ? बीजीय व्यंजक अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, चर व अचर पदों का गुणनफल बीजीय व्यंजक कहलाता है। यानी एक ऐसा व्यंजक जिसमें चर और अचर दोनों मिक्स होते हैं, कहीं कहीं ये अदृश्य भी होते हैं। ये जैसे इसमें अचर पद दिख नहीं रहा है फिर भी होता है, ठीक है। देखिए यहां पर, यदि किसी बीजीय व्यंजक में चर पद का कोई भी गुणांक ना हो तब वहां एक माना जाता है। जैसे अगर यहां पर मैंने लिखा नौ यक्स वाई, इसमें यक्स वाई का गुणांक क्या है ये बताओ एक पड़ी का भैया, का का ना बताओ एक पड़े तो लोग का सब बताओ एक पड़े एकदम शुरू से ना, समझिए। इसमें एक्स वाई का व्यंजक जो सॉरी गुण जो गुणांक है बबुआ भैया, गुणांक नौ है, क्या है? नौ है। यहाँ और देखो एक्स स्क्वायर वाई जेड का गुणांक क्या है? अठारह है। एक्स स्क्वायर वाई जेड का गुणांक क्या है? अठारह है, ठीक है। अच्छा अगला देखो, ये कौन सा संख्या लिख रहा हो दादा? अच्छा इसमें यक्स स्क्वायर वाई का गुणांक क्या है? ग्यारह है, जान गए ना गुणांक? ठीक है, जान गए तो फिर मुझे लगता है कि अब इससे ज्यादा कुछ बताने की जरूरत नहीं है मुझको, मतलब आपको। चलो ठीक है, तो अच्छा तो इतना जान ले, हाँ इका देखा फिर। अब बताइए जेड स्क्वायर वाई का गुणांक क्या है? आरती बताइए, रागनी, सोनम, सब लड़कियां लड़कियां पढ़ती हैं, लड़कवे कहाँ चला गया भैया? एक दिन कोई मुझे व्हाट्सएप पे भेजा था स्क्रीनशॉट कि सर क्या बात है, आपकी क्लास में आज 85 गर्ल्स जुड़ी हैं, लड़के एक और कमेंट नहीं कर रहे हैं। लड़के हैं ही नहीं कि आप लड़कों को पढ़ने ही नहीं देते हो। मैं क्या करूं, ये उनकी बदकिस्मत है। समझाता तो हूं रोज कि पढ़ लो पढ़ लो, ये नहीं पढ़ेंगी तब भी काम चलेगा, इनके लिए तो कोई पढ़ ही रहा होगा, है ना। दाल रोटी का जुगाड़ हो ही जाएगा, कुछ नहीं होगा लाइफ में, लेकिन तुम्हारा क्या होगा? लेकिन लड़के मानते ही नहीं है, मेरी बात ही नहीं सुनते हैं, तो जाने दो, हटाओ। जुड़े रहते हैं, कहते हैं कमेंट नहीं करते हैं, बातचीत करते हैं, हेलो फलानी कैसी हो, खाना वाना खाई कि नहीं, मुझे याद करती हो कि नहीं, बस उतने में हमारे रोहित जी ब्लॉक कर देते हैं तो शांत हो जाते हैं, बाकी आंसर तो उनको आता नहीं है, है ना। ऐसी बात नहीं, लड़के बहादुर है, उनको सब आता है, इसलिए नहीं बोलते वो। चलो देखो ठीक है, छोड़ो जाने दो। तो इसमें अगर कोई नहीं संख्या है तो इसका गुणांक वन होता है। क्या होता है? वन होता है, ठीक है। यहाँ पे यही लिखा है कि यदि किसी बीजीय व्यंजक में चर पद का कोई भी गुणांक ना हो, कोई भी कोएफिशिएंट ना हो, तो वहां पे वन माना जाता है। क्या माना जाता है? वन माना जाता है, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अब हम पढ़ेंगे बीजीय व्यंजक के प्रकार, यानी टाइप्स ऑफ अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, जिसमें एक पदीय व्यंजक, दो पदीय व्यंजक, तीन पदीय व्यंजक और बहुपदीय व्यंजक। आज जन्माष्टमी है क्या? अब भैया ये क्या होता है, चलो आगे देखो। हाँ। उसके पहले एक बार फिर से याद दिला दें कि जो भी कैंडिडेट इस समय DELED के मैथ में इनरोल कर रहे हैं उनको सत्तर परसेंट तक का छूट मिल रहा है। और अगर आप कम समय में ईमानदारी से पढ़ना चाहते हैं, एक लाइन में बोले, अगर आप DELED में पच्चीस में पच्चीस नंबर लाना चाहते हैं, अभी टाइम है, ज्वाइन कर लीजिए। पूरी गारंटी है कि अगर आप कोर्स ढंग से पढ़ लेंगे तो पच्चीस में पच्चीस मिलेगा।
यूट्यूब पर देखेंगे तभी पास वास तो हो जाएंगे, लेकिन 25 में 25 की कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि यूट्यूब पर हम उतना कुछ दे नहीं पाते जितना देना चाहिए। ऐसा व्यंजक जिसमें सभी चर व अचर पदों के बीच में सिर्फ गुणा का चिन्ह होता है, ओनली मल्टीपल का साइन होता है, वो क्या कहलाते हैं? एक पदीय व्यंजक कहलाते हैं। इस परिभाषा से आपको कुछ नहीं समझ में आएगा, एक को नहीं आएगा जब तक एग्जाम्पल नहीं समझोगे। देखिए जैसे ये पहला, दूसरा का, तीसरा का, चौथा, पांचवा वगैरह वगैरह, ठीक है। तो ये समझ गए। इसका हम पीडीएफ दे देंगे Telegram channel पे, लिखने की जरूरत नहीं है, पढ़ लिख के क्या करोगे। चलो ऊपर दिख रहा है एक पदीय व्यंजक, बहुत बड़ा, मतलब ऊपर ज्यादा निकल रहा है ना ये। आइए अब मैं आपको समझाता हूं। इसमें बताओ कौन एक पदीय व्यंजक है। पहले जिनको आता है वो ईमानदारी से अपना एक बार बता लें, क्या ये एक पदीय व्यंजक है? अगर है तो ऐसे लिख दो ए, अगर सी वाला भी है तो ऐसे लिख दो सी, और डी वाला भी है तो डी। बताइए इनमें कौन कौन से ऐसे पद हैं जो एक पदीय व्यंजक हैं? बीएड वाले वैदिक मैथ सीखने के लिए था आते हैं। अमन जी बहुत बहुत thank you, ढेर सारा thank you. आइए देखिए बात करते हैं, मतलब कि छोड़ो जाना दो बिना मतलब कि इन लोग को आता नहीं, गधा टाइप के हैं, हटाओ इनको, भगाओ भगाओ। चलो आ, देखिए जो सजातीय पद होते हैं वो आपस में जुड़ जाते हैं, घट जाते हैं। इसके लिए आपको बेसिक आना चाहिए, नहीं आता है तो देख लेना, वहां पे आपको विस्तार से मिल जाएगा। तो जैसे कोई भी सजातीय पद हैं आपस में मिल जाएंगे। ये मैथ को मैं आपको एक एग्जांपल से समझाऊं। जैसे आपने देखा होगा घर में सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल बोलते हैं ना, उसको दो बूंद लेकर एक गिलास पानी में डालो, एक बाल्टी पानी में डालो, देखो अलग अलग छटका दिखेगा, मिलेगा नहीं, घुलेगा नहीं, वो घुलनशील नहीं है ना। अगर आपने एक गिलास दूध में दो घूंट पानी डाल दिया तो नहीं दिखेगा कहाँ गया। या फिर आपने एक बाल्टी पानी में दो घूंट दूध डाल दिया, थोड़ा सा भी दो चम्मच, तब भी वो नहीं दिखेगा कहाँ गया। थोड़ी देर बाद हिला दोगे सब मिल जाएगा ना। तो वैसे क्या है भैया, जो सजातीय पद होते हैं आपस में घुल मिल जाते हैं दूध पानी की तरह, लेकिन जो विजातीय पद होते हैं वो अलग अलग आंखें फाड़ के देखते रहते हैं, उनकी मिलती नहीं, पड़ती नहीं।
समझ रहे हो? हम्म कि नहीं? बाकी इसको आजकल के कट्टरता के जमाने में आप जाति और धर्म से और मजहब से भी तुलना कर सकते हो। हम्म हाँ, मैं क्या ही कहूँ। चलो देखो, पता नहीं क्या है वो जो माई उमाई आ रही इतना। देखिए सजातीय पद है, क्योंकि ये सभी में क्या है, घातें समान है और चर भी समान है, तो ये सब जुड़ जाएंगे। सात एक आठ दो दस, फाइनल में हो जाएगा दस यक्स का स्क्वायर। ये एक पदीय व्यंजक है, क्या है, एक पदीय व्यंजक है। इसमें देखो आगे, इन सब का आपस में गुणा हो जाएगा, गुणे के साथ जुड़े हैं तो बाबू भैया इनका गुणा होने के बाद इसके बराबर ही आ रहा दूसरे वाले के ना, एक बार करके देख लो। तो ये सिर्फ दो हो जाएगा, एक बार यहाँ एक बार यहाँ है, दो बार हो जाएगा। यानी इसे आप लिखोगे two A square X Y square Z, ठीक है, हो गया डन। चले आगे, चलो। ये भी क्या है फिर, एक पदीय व्यंजक है। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि ये हमेशा आपस में एक दूसरे से गुणा के चिन्ह के साथ जुड़े होते हैं। बस एक चीज जान लो कि ये जो क्लास हो रही है, जिनको Basic maths नहीं आती उनके लिए बिल्कुल संजीवनी है, बेसिक भी है ये। इनमें देखो पंद्रह एक्स वाई, ये एक्स वाई, ये तीन एक्स स्क्वायर वाई, ये पांच। भाई साहब ये दोनों तो जुड़ जाई हैं आपस में, सोलह एक्स वाई हो जाएगा, लेकिन ये चच्ची नहीं जुड़ेंगी, इनकी अलग चुरेगी, ये नहीं पटेगी इनकी। तो ये हो जाएंगी सोलह एक्स वाई प्लस तीन एक्स स्क्वायर वाई प्लस तीन। तो क्या ये एक पदीय है? इसके आगे इनको कुछ नहीं किया जा सकता है, ना ये जुड़ेंगे, ना घटेंगे, ना कटेंगे, ना मरेंगे, कुछ नहीं करेंगे। तो ये तीन पदीय व्यंजक है, एक दो तीन, ठीक है। इसका सूत्र खुलेगा निचवा वाले का, ये निचवा ऊपर आना, इसे देखो, X square plus Y square plus two A B. A A B कहां से आ गया, रुक रुक, ये देखो ये भी तीन पदीय व्यंजक है। क्या है, तीन पदीय व्यंजक है। समझ गए, एक पदीय दो पदीय कि नहीं?
एक हज़ार अस्सी पे देखो वो भी दिखेगा, सात सौ बीस पे देखो। देखो भैया अपनी ज़िंदगी की बहुत बड़ी मैंने पूंजी लगाया इसको एक हज़ार अस्सी क्वालिटी ले जाने में लाइव में, वरना कभी चार सौ बीस पे ज़्यादा नहीं जाता था। मैंने अपनी औकात से ज़्यादा लोन करवा दिया था, समझ रहे हो। एप्पल के प्रोडक्ट लगाए यहाँ पे कि आपको बेस्ट क्वालिटी मिल सके। और कोई भी गैजेट जहाँ तक मुझे पता है, जितना मुझे नॉलेज है कि एप्पल के प्रोडक्ट से महंगे नहीं होते ना, उतनी अच्छी क्वालिटी हो, क्योंकि इसमें हल्के होते हैं और तेज होते हैं और बहुत सारी खासियत होती है फ़िलहाल। तो क्वालिटी की बात आई तो मुझे याद आ गया, क्योंकि पहले जब नॉर्मल सिस्टम से लाइव करते थे तो खुद ही रोता रहता था वो, तो क्वालिटी आप खुद नहीं बढ़ा सकते थे। लेकिन अब आप चाहो तो टीवी में देखो, चाहो तो इसे फोर के पैनल में देखो, कहीं भी देखो क्लियर दिखेगा, बस आपका इंटरनेट होना चाहिए। अब देखिए द्विपदीय व्यंजक या तीन पदीय व्यंजक क्या होते हैं, बिल्कुल वैसे ही कहानी इनकी भी है। ध्यान दीजिए क्या कह रहा है। ऐसे व्यंजक जिनमें कुछ चर व अचर के मध्य प्लस या माइनस का चिन्ह लगा होता है तथा दोनों पद बीजीय वो सॉरी विजातीय होते हैं, यानी जिनके बीच में प्लस या माइनस का चिन्ह लगा होता है वो अनलाइक टर्म्स होते हैं, यानी वो जुड़ घट नहीं सकते हैं, ठीक है, जिन्हें जोड़ या घटाकर हल नहीं किया जा सकता। जैसे फॉर एग्जांपल ये सात यक्स वाई स्क्वायर में नौ यक्स कभी भी जुड़ नहीं सकता है कि जुड़ करके आठ एक्स स्क्वायर वाई हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो ये दो पदीय व्यंजक है, एक ये एक ये। एक चीज समझना, ये एक पदीय व्यंजक हो सकता था कब? ये तब हो सकता था मेरे भाई जब ये सात एक्स स्क्वायर वाई होता और ये नौ एक्स स्क्वायर वाई होता, तब ये एक पदीय हो सकता था क्योंकि ये जुड़ जाता नौ सात सोलह एक्स स्क्वायर वाई। समझ में आया? एक पदीय हो सकता था, लेकिन ये सजातीय है नहीं, अलग अलग है, इसलिए ये द्विपदीय है। समझ गए? इसमें देखिए ये भी द्विपदीय है कि तीन पदीय है? ये दो पदीय है, तीन पदीय नहीं है, क्योंकि यहां देखो इन दोनों लोग की बन रही आपस में, ये क्या हो जाएंगे, एक हो जाएंगे मिलकर। दर्द दिलों के कम हो जाते जब यक्स और वाई दोनों एक हो जाते हैं ना। देखो यहाँ पे तो ये दोनों एक में मिल जाएंगे, आठ एक नौ, नौ वाई स्क्वायर और माइनस तीन।
क्योंकि ये दोनों सजातीय थे, जुड़ गए आपस में। ये तीन तो इसमें से घटेगा नहीं कि छह आ जाए, ऐसा नहीं होगा। ये तीन तब घट सकता था जब इतना होता, मतलब इनकी भी औकात होती उसके बराबर, तब तब घट सकता था। समझ रहे हो ना? हम्म? तुम्हारी औकात साइकिल खरीदने की भी नहीं है और तुम घूम उसके लिए रहे हो जो रेंज रोवर पे चल रही है, तो कहाँ से तुम्हें कामयाबी मिलेगी, है ना? औकात बढ़ाओ अपनी। चलो देखो, समझ गए, यहां से ही सीख लो औकात बढ़ाना। ये इसमें से कभी नहीं घट सकता है, ये तब घटेगा जब इसके बराबर आएगा। इसमें कितने लोग गांव से देख रहे हैं इस समय? मतलब ऐसे गांव से जहां पर पहुंचना उतना मुश्किल है जितना मुश्किल चांद पर पहुंचना नहीं है। उसमें पहला मेरा गांव है। मेरे गांव में ना ट्रैक्टर के सिवा दूसरी गाड़ी से अगर तुम गए तो फिर दुर्घटना हो सकती है। ट्रैक्टर जा सकता है बस, या तो मेरी स्कूटी जाती है या बुलेट जाती है बस, दो या तीन गाड़ी जाती है वहां पे, बाकी नहीं। वहां पे इंटरनेट भी जाने में डरता है, इंटरनेट भी नहीं चलता है ढंग से ना। तो ये हो गया, आ, ये समझ गए। ये क्या है? दो पदीय व्यंजक है। अच्छा, ये कितना पदीय व्यंजक है? नीचे वाला सी वाला, सी वाला कितना पदीय व्यंजक है? वो गाना सुने हो कि नहीं? दुनिया में, अरे मुझे गाने का थोड़ा वो नहीं बन रहा अंदर से। दुनिया में कितना गम है, मेरा गम सबसे कम है, तो वही हाल है। अभी तक मुझे भी लगता था ना कि मेरे ही गांव में सारी दिक्कत है। लाइट की क्या हाल है पता है? बांस की कोठ जानते हो? हम लोग के यहाँ जो तार आया वायर लाइट का, वो कोठ के अंदर से आया है। बांस का कोठ, आम का पेड़, महुआ का पेड़, सब अंदर से घुस के आया है। और थोड़ी सी आंधी आई, एक को बांस टेढ़ हुआ ना बरसात में, तो तार डिसमिस हो गया। फिर लाइट गई चार पाँच दिन के लिए। और गांव के लोग चतुर चोर हैं, चतुर चोर जिन्हें कहते हैं, कनेक्शन नहीं करवाते, कटिया लगा के चलाते हैं। तो ट्रांसफार्मर या कोई प्रकार की सर्विसिंग बिजली विभाग करेगा नहीं, क्योंकि कनेक्शन नाम मात्र के हैं, हाँ, और लोड बहुत ज़्यादा है। तो जहाँ सब चोरी बसे हैं वहाँ क्या होगा? सीधा सीधा कह सकते हो मेरा गांव बिजली चोरों का है, है ना। देखो मैंने अपनी इज्जत अपने हाथ में लेके आपको खुद ही दिखा दिया।
चले आगे। हाँ तो ये भैया तीन पदीय है, तीन पदीय नहीं है वो दो पदीय है, ये दो पदीय है क्योंकि ये आठ यक्स स्क्वायर वाई जेड और ये पांच तीन जुड़ के आठ हो जाएगा, पांच तीन जुड़ के क्या हो जाएगा आठ, ठीक है। इसमें आठ कॉमन भी ले सकते हो तब भी वो दो पदीय ही रहेगा। देख लीजिए, दिख रहा सभी को? चले हम्म तो ये तो मैंने अभी पढ़ाया ही था। तो एक पदीय, दो पदीय, तीन पदीय, पांच पदीय सब सीख गया? देखो फिर एक और बता दो तो जान जाए कि हाँ आप लोग बड़ा समझदारी वाला बड़का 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 लड़का है। चलो बताओ, ये कितना पदीय व्यंजक है, ईमानदारी के साथ बताना। चलो कितना पदीय व्यंजक है ये? ये बार बार प्रयागराज लिख रही भाई, काहे को? हाँ सभी साथी फटाफट सेशन को लाइक करें। देखिए आपकी जिम्मेदारी होती है लाइक करना। अगर हम आपके लिए सब कुछ छोड़ छाड़ के आपको फ्री पढ़ा रहे हैं यूट्यूब पे, तो आपको एक बटन है तो टच करना है ना। सांप के मुंह में अंगुली डालने को तो नहीं बोल रहे हैं, इतना डर रहे हो। प्रयागराज से कौन कौन है? फाफा मऊ जानते हो कि नहीं आप लोग? फाफा है ना अजीब सा नाम, कितने लोगों ने सुना है? ये भी अजीब सा नाम मुझे लगता था पहले, लेकिन अब तो आदत पड़ गई। हाँ नित्या जी आप जाके सो जाओ आज पानी वानी पी के, सुबह दिखेगा आपको। तो कितना पदीय है, कोई आंसर तो नहीं बताया। देखो बकैती करना हो, हाल चाल पूछना हो तो बड़ा मजा आता है। हाँ खाना वाना बन गया और क्या कर रही हो और और वगैरह वगैरह, लेकिन आंसर बताने का तो, तो नहीं, फिर सब चुप हो जाएंगे।
आइए देखिए, ये सात एक्स का स्क्वायर है, इसके जैसा कोई नहीं है, है ये है, ये भी है। तो भैया सात एक आठ और पांच वो तेरह, तो ये हो जाएगा तेरह एक्स का स्क्वायर, एक्स वाई स्क्वायर दोनों जुड़ जाएंगे तो नौ एक दस एक्स वाई स्क्वायर, और बच रहा है तो नौ बच रहा है, बस यही है इतना, तीन पदीय है। कितना है? तीन पदीय है। किसी को कोई डाउट इसमें नहीं ना? तो ये चैप्टर हम यहीं पे एंड कर देते हैं। अगर आप pvrstudy ऐप में देख रहे हैं इस लाइव को तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप यूट्यूब में देख रहे हैं तो फिर pvrstudy ऐप पे जरूर ज्वाइन कर लें, ठीक है। अभी एक नया नया ऑफर चल रहा है जिसके बारे में बताऊंगा, उसके पहले हमें टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम पे सर्च करें pvrstudy, और जो छात्र छात्राएं इंस्टाग्राम यूज करते हैं वो इंस्टाग्राम पर भी ये नाम सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक हर जगह सर्च करें, कहीं भी इंटरनेट पे आपको मिलेगा। यही नाम है pvrstudy, स्पेलिंग देख लो। अभी DELED के ऑल सेमेस्टर maths का फुल कोर्स, फुल कोर्स इसमें भारी डिस्काउंट मिल रहा है आपको। इसकी फी 2396 है पूरे दो साल के लिए। अभी इसमें ऑफ चल रहा है, इतना चल रहा है ऑफ कि मैं आपको क्या ही बताऊं। ओनली सिर्फ 799 में मिल रहा है और ये वैलिड होगा पूरे दो साल। ज्वाइन करने वाले छात्र जल्दी करें, लिमिटेड सीटें होंगी। यानी आपको maths वाला टेंशन मेरे पास छोड़ देना है 799 में पूरे दो साल। अगर आप अनुमान लगा लो 24 महीने के लिए 800, तो कितने रुपए महीने हुआ भैया? कोई हिसाब बता दो, ganit इतना पढ़ाया हूं, बताइए। और ईमानदारी के साथ जो पढ़ाया जाएगा, अगर आपने उसे नोट्स वगैरह बना लिया ना, तो चारों सेमेस्टर में पूर्णांक मिलेंगे math में, पूरी गारंटी हमारी। लेकिन पढ़ने की जिम्मेदारी आपकी होगी। तो कोई भी जो भी कैंडिडेट इच्छुक हैं, कम समय में पढ़ना चाहते हैं, वो ज्वाइन जरूर कर लें, ठीक है भैया, ठीक है। आगे चलें।
ठीक है, तो इसमें उतना रुपए महीना लग रहा है जितना आपका एक चौराहे से दूसरे चौराहे जाने में किराया लग जाता है, लगभग थर्टी थ्री रुपये पर मंथ, थर्टी थ्री रुपये पर मंथ। ठीक है, तो चलते हैं, आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत थैंक यू। किसी का कोई सवाल है, कोई डाउट है, कुछ भी कहना चाहते हैं, कोई इंक्वायरी है तो आप इन नंबर्स को नोट कर लें, इन पे कांटेक्ट करें। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत थैंक यू, ढेर सारा धन्यवाद। DELED की क्लास रात दस बजे होती है, इसकी अपडेट हम टेलीग्राम पे देते हैं क्योंकि ये क्लास रोज नहीं होती है, कभी-कभी छुट्टी रहती है, तो वो अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिलेगा। एक बार फिर से ढेर सारा थैंक यू, आपने इतना महत्वपूर्ण टाइम दिया अपनी लाइफ का।